हलो दोस्तो आज हम इस वीडियो में SBI Card के share का review करने जा रहे हैं और recently SBI Card का IPO launch हुआ था और लोगों को जो SBI Card का IPO का allotment हुआ था वो 755 के price पे allotment हुआ था तो SBI Card का share जिनके पास होगा maximum लोगों का average buying price होगा वो 755 के करीब होगा तो अभी जो इसका price चल वो 580 के करीब चल वा मतलब जो issue price था उससे बहुत नीची आ चुका है अब यहाँ पर बहुत सारे लोग सोच रहोंगे कि SBI Card के share के साथ हमें क्या करना है तो इस वीडियो में हम इसका complete review और detail analysis करने जा रहे हैं उनके लिए अभी सही समय है या नहीं या फिर SBI Card का IPO और नीचे जा सकता है तो वहाँ पर लोग buying कर सकते हैं इस पर भी हम बात करेंगे साथी साथ इसका जो next support level है वो कहां पर है यानि कहां तक इसका downfall और जा सकता है वो भी मैं आपको इस वीडियो में details से बताने जा रहा हूँ तो अगर आपके पास SBI Card का share पहले से मौजूद है या नहीं तो आप SBI Card के share को buy करने की सोच रहे हैं तो कुछ भी करने से पहले आप इस वीडियो को जरूर देख ले क्योंकि ये वीडियो देखने के बाद आपको clear idea मिल जाएगा कि आपको SBI Card के share के साथ क्या करना है तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि हमने SBI Card के उपर last video भी बनाया था और उस video हमने बताया था कि 700K level पे resistance level है और उसके उपर जाता हुआ नहीं दिख रहा अगर वो break होता है तो इसमें upside momentum आएगा नहीं तो downside momentum continue रहेगा तो जैसा आपने last video बताया था उसी तरह का momentum इसमें देखने हो कि मिला था ये 700 के करीब जाके इसको break नहीं कर पाया था उसके बाद नीचे आया और 580 के level तक पहुँच गिया है तो यहाँ मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूंगा कि SBI Card IPO का जो all time high है वो 769 है यानि जो issue price था उससे ये थोड़ा सा उपर गिया था तो वहाँ पे कुछ लोग को मौका दिया था बहार निकलने का तो कुछ लोग तो बाहर निकल गए होंगे लेकिन बहुत सारे लोग अभी भी SBI Card IPO में फ़से हुए है उनको क्या करना वो मैं आपको इस वीडियो में आगे बताते रहूंगा all time लोग है वो है 575 जो कि आज ही कल में इस level को touch किया है तो सबसे पहले अगर हम support level की बात करें तो जो 580 का support level था उसको ये closing basis पे almost break कर दिया है और आज ये 578 के करीब closing दिया है तो 9 April को आपको देखना है कि 580 का support level भी gain होता ही कि नहीं होता है अगर SBI Card 580 के उपर open होके और closing भी इसके उपर देता है तो फिर इसके लिए साही है लेकिन अगर ये 580 के level को regain नहीं करता है तो इसमें downside momentum continue रहेगा और यहाँ पे अभी आपको कोई भी fresh buying नहीं करना है और इसमें और downfall नज़रा रहा और ये आपका 550 के level तक आता हुआ दिख रहा इससे नीचे भी जा सकता है लेकिन अभी current scenario के हिसाब से ये हमें 550 के level तक definitely आता हुआ दिख रहा तो जो last video आपने बताया था कि 580 के level से आप fresh buying start कर सकते है उन लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे wait करना है और वो लोग 550 के level से definitely fresh buying start कर सकते है तो यहाँ पे 550 के उपर किसी भी level पे आपको fresh buying नहीं करना है हम बोल सकते हैं कि 80% chances है ये थोड़ा और नीचे आके 550 के level को touch करेगा लेकिन अगर ये 9 April को 580 के support level को regain कर लेता और इसके उपर closing दे देता है तो फिर ये थोड़ा बहुत upside दिखा सकता है और फिर से आपका उपर जाके first 650 के level को touch कर सकता है लेकिन उसके chances बहुत कम नजर आ रहे है और यहाँ पे हमें 650 से उपर जाता हुआ नहीं दिख रहा maximum upside हमें यहाँ पे 650 तक ही नजर आ रहा तो जो लोग fresh buying करने की सोच रहे हैं उनको यहाँ पे थोड़ा सा wait करना होगा या नहीं तो अगर आप यहाँ पे buying करना चाहते हैं तो जितना भी fund का buying करना चाहते हैं उसका 20% fund use कर सकते हैं 580 के level के नजदी 20% fund से ज़्यादा use नहीं करना है यानि अगर आपको SBI card IPO में 10,000 का investment करना है तो 580 के level पे आपको सिर्फ 2,000 रुपीज का buying करना है उसके बाद जब यह 550 के level के नजदी का जाएगा या फिर इस level को break करके नीचे चला जाएगा तो फिर आप यहाँ पे आप अपना 60% fund और use कर सकते हैं 100% fund तब भी नहीं use करना 60% fund यूज करना और 20% fund और हमें बचा के रखना further downfall के लिए यह तो हो गया fresh buying के लिए जिनके पास पहले से share है यानि जो लोग पहले से इसको hold कर रखे उनको क्या करना अब मैं आपको बताता हूँ तो उनको भी अभी यहाँ पे hold ही करना है उनको अभी यहाँ पे loss book करके में यह दिखा चुका था और अभी भी इसी support level के नर्जदी का आ गया है तो अगर यह support level break होता है तो इसमें जवर्दास downside out देखने हो की मिलेगा अगर यह support level break नहीं होता है तो फिर से आपका 650 तक तो जाता हुआ नजर आ रहा है जिन लोगों के पास share hold है यानि holdings में परा हुआ उनको ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है आपको यहाँ पे 12 months के time frame के लिए hold करना 12 months तक आपको यहाँ पे कुछ भी सोचना नहीं है और उसके बाद आपका यह definitely 800 to 1000 का level दिखाने वाला है next 12 months में यह बात आपको ध्यान में रखना होगा तो जिनके holdings में SBI card का share है उनको अभी यह level देख के panic नहीं करना है अगर 550 के level तक आता है SBI card का IPO तो लोग अपना average कर सकते हैं और आपको कोशिस करना है कि इसका जो average है वो 700 से नीचे आ जाए अगर आपका average price 700 से नीचे आ जाएगा तो आपके लिए बहुत beneficial रहेगा और जब यह upside जाएगा तो वहाँ पर आपको maximum return मिल सकता है तो सावे लोगों को एक ही कोशिस करना है कि अपने average price को 700 से नीचे लाना है यह काम आपको कब करना है जब SBI card का share 550 के price के नजदी के आ जाए या फिर उस level को break कर दे तो फिर आप buying करेंगे तो average price automatically नीचे जाएगा और यह आपका 700 से नीचे definitely आ जाएगा तो जिनको fresh buying करना उनके लिए हमने बता दिया आप यहाँ पर 20% का buying कर सकते हैं बांके 60% 550 के level पर कर सकते हैं और जिनके पास share hold है उनको अभी holding करना यहाँ पर loss book करके market से बाहर नहीं निकलना So that's all friends I hope आपको यह video पसंद आया होगा अगर आपको यह video पसंद आया तो इस video को like जरूर करें और अगर अभी ते आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है हमारे चैनल को subscribe भी करें और साथी साथ बेल आइकन दबाना ना भूले Thanks for watching